नमस्कार दोस्तों, मैं doctor S P Dey, consultant homeopathic physician and clinical nutritionist from Siliguri, West Bengal, India से आज आप लोगों के लिए लाया हूँ बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक Homeopathy में, जिसका इलाज बहुत ही अच्छा होता है। लगभग Homeopathy के सिवा और दूसरे कुछ कोई पैथियों में होता भी नहीं है ऐसा एक टॉपिक, rheumatoid arthritis. हाँ दोस्तों, एक ऐसा बीमारी जिसमें नॉर्मल एक रूमेटोलॉजिकल प्रॉब्लम, जिसको हम लोग बात बोलते हैं, ऐसा एक प्रॉब्लम को लेके एक आदमी चलते चलते धीरे धीरे बेड रिडन हो जाता है। उसका जो हाथ और पैर है सब कुछ टेढ़ा होने लगता है, डिफॉर्म्ड होने लगता है। फिर वो बेड रिडन होके एक टाइम में दो चार साल, दो चार साल बेड रिडन रह के धीरे धीरे मौत में, मौत के मुंह में पहुंच जाता है। ऐसा एक बहुत ही पेनफुल कंडीशन जिस रूमेटोलॉजिकल disease में, जिस बात के बीमारी में होता है, उसको बोला जाता है rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis को लेके बहुत ही ज़्यादा रिसर्च वगैरह काम वगैरह हुआ है और इसको लेके सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट जो इशू है वो है कि इसको कंट्रोल कैसे किया जाए, इसको ठीक कैसे किया जाए। तो Homeopathy में हम लोग इसका बहुत सारा उपचार कर सकते हैं, उसके बारे में आज हम लोग जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों, सबसे इम्पोर्टेंट जो बात है वो है rheumatoid arthritis का डायग्नोसिस। कैसा होता है rheumatoid arthritis? नाइनटीन नाइन एटीज़ के जो दशक थे, उसके बाद 87 में, उसके बाद 92 में, 95 में, 2003 में, 2010 में, जितना दिन जा रहा है अमेरिकन रूमेटोलॉजिकल एसोसिएशन या डब्ल्यू एच ओ या कोई भी देश इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर रूमेटोलॉजी, ये सब अपना डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया चेंज करता ही जा रहा है। लेकिन इसीलिए कोई नेट से डाउनलोड किया हुआ या किसी बुक में रखा हुआ जो डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया है उसके ऊपर मैं बात नहीं करूंगा। सबसे पहले मैं बात करूंगा कैसा होता है early stage of rheumatoid arthritis. बहुत ही स्टार्टिंग में जब आपको पकड़ा जाए तो आपका rheumatoid arthritis कैसा आपका सिम्टम आएगा कि जल्द ही आप समझ जाएंगे। दोस्तों, अगर आपके शरीर में दोनों साइड में, मतलब both side symmetrical joint involvement pain हो रहा है और जो पेन है वो small joints of fingers of hands and leg से स्टार्ट होके बिग जॉइंट्स में आ रहा है और उसके साथ आपको बहुत ही ज़्यादा वीकनेस और बुखार, बीच बीच में थोड़ा सा चिली चिलीनेस, ठंडा लगता है, वो बुखार और वीकनेस रहता है, ये आपका early sign of rheumatoid arthritis है। ये मैक्सिमम यंग केसेस में सबसे ज़्यादा पाया जाता है, less than 40 years of age. Female यहाँ पे प्रीडोमिनेंट होता है, मेल में बहुत कम होता है, फीमेल में ज़्यादा होता है।
Small joints involvement rheumatoid arthritis में सबसे ज़्यादा होता है, खास करके हाथ के जो ये जो जॉइंट्स है, फिर रिस्ट जॉइंट्स है, ये सब जॉइंट्स में सबसे ज़्यादा होता है, पैरों के स्मॉल जॉइंट्स, और एडवांस दो चार महीने या साल में जाके वो बिग जॉइंट्स में अफेक्ट करता है। इसके साथ ब्लड टेस्ट में अगर आपका RA factor पॉजिटिव है, जो लगभग सेवेंटी परसेंट केसेस में पॉजिटिव मिलता है, and A N A positive anti nuclear antibody अगर आपका पॉजिटिव है, इसके साथ आपका सी आर पी अगर आपका पॉजिटिव है, ज़्यादा बढ़ा हुआ है, ई एस आर आपका ज़्यादा बढ़ा हुआ है, तो आपका डायग्नोसिस कॉन्फर्म है कि आपको rheumatoid arthritis है। कभी-कभी देखा जाता है क्लासिकल rheumatoid arthritis का सिम्टम्स, मतलब pain starts from small joint से आपका शुरू होकर दर्द बिग जॉइंट्स में जा रहा है, जॉइंट्स में डिफॉर्मिटी भी हो चुका है, ये जो जॉइंट्स है इसमें आपका ये मोटा मोटा हो गया है, इसमें क्लुंकर्स ये डिपॉजिट हो चुके हैं, एक्स्ट्रा कैल्शियम, ये टेढ़ा हो गया है उंगली ऐसे ऐसे करके, या ये जो आपका जो हाथ है, ये जो आपका हाथ है ये ऐसा, ये जो दो फिंगर इंटर डिजिटल जो ये जो आपका गैप है ये बड़ा हो रहा है, ऐसा टाइप का आपका हाथ हो रहा है, फिर इसको आप ऐसे कर, ऐसा ऐसा टाइप का भी फ्लेक्स्ड हैंड हो सकता है, क्लॉ लाइक डिफॉर्मिटी, बहुत सारा ऐसा डिफॉर्मिटी आपका हो चुका है, फिर भी आपका RA factor इंक्रीज नहीं किया है, तो भी आपका rheumatoid arthritis diagnosis होगा। बहुत सारे केसेस में without any RA factor, only E S R high है थोड़ा सा, ओनली आपका सी आर पी थोड़ा सा हाई है, लेकिन classical symptoms of sorry rheumatoid arthritis है, इसमें हम लोग डायग्नोसिस कर देते हैं कि ये rheumatoid arthritis है। और एक खास सिम्टम्स होता है rheumatoid arthritis का, बीच बीच में बुखार आना, उसको उसमें चिल एंड राइगोर रहना, थोड़ा सा ठंडा बोध रहना, और उसके साथ मॉर्निंग स्टिफनेस, सुबह जब पेशेंट चलने चलना स्टार्ट करता है, आगे बढ़ना स्टार्ट करता है, तो उसमें आपका उसमें बहुत ज़्यादा दिक्कत होता है, जो जॉइंट्स होता है वो इमोबाइल होता है, फिक्स्ड हो जाता है। तो ये एक प्रॉब्लम होता है rheumatoid arthritis में, मॉर्निंग स्टिफनेस। तो ये जो मैंने बताया, मैं बता सकता था आपको कि इस किताब में ऐसा लिखा है ये, या इंटरनेशनल एसोसिएशन फॉर रूमेटोलॉजी का इसका ये क्राइटेरिया है, क्योंकि ये लोग अपना क्राइटेरिया बहुत ही जल्द खुद चेंज कर देते हैं दो चार साल के रिसर्च के बाद। तो मोटा मोटी जो मैंने आपको बताया है, जो क्लिनिकल पिक्चर्स मैंने बताया है, जो लेबोरेटरी टेस्ट के बारे में मैंने बताया है, इसी सब के ऊपर डायग्नोसिस होता है कि rheumatoid arthritis. सबसे खतरनाक जो बात है rheumatoid arthritis है, it's a autoimmune disorder, मतलब आपके खून में एक प्रोटीन है जिसका नेचर चेंज हो गया है, वो अपने ही बॉडी के जॉइंट्स के ऊपर एक्शन कर रहा है, उसके लिए आपके बॉडी में फिर से एक एंटीबॉडी जनरेट होता है। आपके बॉडी का ही कोई प्रोटीन या एंटीबॉडी जो एंटीजन बन चुका है, जो अपने बॉडी पे ही अटैक कर रहा है, particular synovial membranes of the small joints and big joints में आपका अटैक कर रहा है, उसको डैमेज कर रहा है और उसके अगेंस्ट फिर एंटीबॉडी बढ़ रहा है। तो ये जो कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है इसको हम लोग ऑटो इम्यून डिसऑर्डर बोलते हैं और ये जो ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है इसको हम लोग rheumatoid arthritis बोलते हैं। सबसे खतरनाक जो बात है इस ये डिफिकल्ट टू कंट्रोल होता है। एलोपैथी में DMARD group of drugs use होता है, जिसमें नॉर्मली एक पेन किलर, एक स्टेरॉयड, एक मेथोट्रेक्सेट ग्रुप ऑफ ड्रग जो एंटी कैंसरस डीएनए को चेंज करने वाला ड्रग, सेजो बोल के एक ड्रग होता, यूज़ होता है और एक ड्रग यूज़ होता है जिसको हम लोग <coughs> मलेरिया में यूज़ करता है। ऐसा कोई क्विनाइन टाइप का ये हाइड्रो हाइड्रोक्लोरोक्विनाइन, ये जो ड्रग्स एलोपैथी में यूज़ होते हैं। एडवांस केसेस में कुछ एंटीबॉडी भी दिया जाता है पेशेंट को और लगभग मैक्सिमम केसेस में स्टेरॉइड्स के ऊपर ही पेशेंट को रखा जाता है। इससे क्या होता है, जो पेशेंट का खुद का इम्यूनिटी है वो एकदम खतरनाक टाइप का डिस्ट्रक्शन उसको हो जाता है और पेशेंट धीरे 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 एक टाइम ऐसा आता है जब वो एक नॉर्मल फीवर, वायरल फीवर से निमोनिया अफेक्टेड होकर मर मर सकता है, वो एक नॉर्मल डायबिटीज़ से इन्फेक्शन को स्प्रेड करके मर सकता है। क्योंकि ये जो DMARD group of allopathic drugs है जिससे rheumatoid arthritis का treatment किया जाता है, ये पेशेंट का इम्यूनिटी को बहुत ही ज़्यादा खतरनाक तरीके से डिस्ट्रक्शन करते हैं। वीक इम्यूनिटी में पेशेंट को रखते हैं। ये हाईली कोमॉर्बिड पेशेंट है। इसको आ, इसका पहले पहले स्टार्टिंग में दो चार साल तक आपका इसका अच्छा रिजल्ट मिलेगा, फिर जाके एक टाइम में जब ये मेडिसिन्स का डोज एक ह्यूमन बॉडी के वेट के हिसाब से जब डोज सैचुरेटेड हो जाएगा, उसके ज़्यादा डोज आपको दिया नहीं जाएगा, तब आपका प्रॉब्लम जो है, जो इन्फ्लामेशन है, जो जॉइंट्स में स्वेलिंग पेन वगैरह है, जिसके कारण आप चल नहीं सकते, कुछ काज काम नहीं कर सकते, बिस्तर से भी उठ नहीं सकते, वो नहीं कम होगा और आप बेड रिडन हो जाएंगे। ऐसा एक सिचुएशन एलोपैथी treatment के कुछ ही सालों बाद देखा जाता है। इसीलिए मैक्सिमम rheumatoid arthritis के पेशेंट्स हम लोगों के पास आते हैं। लाइफ में एक दो बार अच्छे कोई होम्योपैथ को ढूंढ के उनको चांस देते हैं कि Homeopathy में इसका कोई इलाज है कि नहीं। हाँ दोस्तों, इसका Homeopathy में बहुत ही अच्छा इलाज है और इलाज के लिए आपको समझना पड़ेगा जो disease है एक कॉम्प्लेक्स disease है, ये एक ऑटो इम्यून रिएक्शन का disease है, डीएनए लेवल में चेंज यहाँ पे हो जाता है, तो इसको कंट्रोल करना डिफ़िकल्ट टू कंट्रोल है। इसके लिए अच्छा होम्योपैथ आपको ढूंढना चाहिए। मेरे चैनल पे एक प्लेलिस्ट है homeopathy doctor what you should know. Homeopathy doctor के बारे में आपको क्या क्या जानना है Homeopathy डॉक्टर दिखाने से पहले प्लेलिस्ट का सब वीडियो जरूर देखिएगा। उसमें एक फेमस वीडियो है how to find the best homeopathy doctor near by me. ऐसा वीडियो आपको को, कोई चैनल में नहीं मिलेगा कि मेरे लोकेलिटी में अच्छा Homeopathy डॉक्टर मैं कैसे ढूंढूं, उसको आप लोग जरूर देखिए। अच्छा experienced institutionally qualified homeopathy doctor के पास जाके आपको जो constitutional pure homeopathy, pure constitutional homeopathic treatment है वो लेना है। उससे आपको, और ये treatment लगभग चलता भी है छः महीना, एक साल, दो साल। इसके बाद आप एक जगह पे ऐसा स्टेबलाइज्ड हो जाएंगे तो जो disease आपका है वो ज़्यादा आपको दिक्कत नहीं करेगा। पेन स्वेलिंग हम लोग रिड्यूस कर देते हैं और जो है जो डिपेंडेंसी हो जाता है, पेशेंट काम नहीं कर सकता हर रोज़ मरा का, ये आप इससे आप निकल जाएंगे। और अगर आप अर्ली स्टेज में जाते हैं अच्छे कोई क्वालिफाइड होम्योपैथ के पास, तो आप लगभग पूरा पूरी ठीक भी हो सकते हैं। इसके बाद आता है, इसमें सबसे इम्पोर्टेंट रोल होता है इस टाइप के केसेस में डाइट का। मेरे चैनल पे एक वीडियो है, वो है आर्थराइटिक डाइट। आर्थराइटिक डाइट के ऊपर बहुत ही अच्छा वीडियो है, उसको आप लोग जरूर देखिए। वहाँ पे जो जो मैंने खाने को बोला है, जो नहीं खाने को बोला है, जैसे खाने को बोला है, उसको फॉलो कीजिए। rheumatoid arthritis में आपको बहुत ही हेल्प मिलेगा। इसके बाद नेक्स्ट आता है Homeopathy में एक या दो मेडिसिन मैं आपको बता दे रहा हूँ। अगर आप rheumatoid arthritis के पेशेंट हैं, कोई भी स्टेज में है, कोई भी एलोपैथी दवाई ले रहे हैं, रूमेटोलॉजी को दिखा रहे हैं, आयुर्वेदिक ले रहे हैं या दूसरे Homeopathy डॉक्टर को ले रहे हैं, दिखा रहे हैं, तो ये दो मेडिसिन आप जरूर आज से ही स्टार्ट कर दीजिए। इससे आपका disease का जो इन्फ्लामेशन है कम हो जाएगा, पेन स्वेलिंग लगभग बहुत हद तक कम हो जाएगा, बहुत रिलैक्स फील करेंगे। फिर धीरे धीरे आप अच्छा कोई कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्टीट्यूशनली क्वालिफाइड Homeopathy को डॉक्टर को दिखा लीजिए। सबसे इम्पॉर्टेंट जो हम लोगों का मेडिसिन है वो है स्टिलिंजिया थर्टी। स्टिलिंजिया थर्टी rheumatoid arthritis का मोर और लेस स्पेसिफिक है। इसको आप एक चम्मच पानी में दिन में चार बार दो बूंद करके लीजिए, लेते रहिए दो तीन महीने के लिए, तो आपका arthritis का लेवल और arthritis का जो भी प्रॉब्लम है बहुत कम हो जाएगा। उसके बाद आता है गुएकाम मादार प्लस स्टेरिलिया मादार का कॉम्बिनेशन। गुएकाम मादार जो एक फेमस मेडिसिन है Homeopathy में, arthritis के लिए यूज होता है, और है एक स्टेलिरिया मेड बोल के एक मेडिसिन है, स्टेलिरिया मेड मादार। इस दोनों का इक्वल अमाउंट में आप मिक्स कर लीजिए। किसी भी अच्छा इंडियन या जर्मन कंपनी का मदर टिंचर खरीद लीजिए, इसको इक्वल अमाउंट में मिक्स कर लीजिए। दस बूंद करके दिन में तीन बार एक चम्मच दो चम्मच गर्म पानी में खाने के बाद आप लेते रहिए। उसके साथ आप आर्थराइटिक डाइट करते रहिए। तो ये दो मेडिसिन, एक मदर टिंचर का कॉम्बिनेशन और स्टिलिंजिया थर्टी एंड आपका आर्थराइटिक डाइट, ये दो दे के ही मैंने कई पेशेंट को ठीक किया है, बहुत ही अच्छा इंप्रूवमेंट होता है। इसके बाद भी जो आपका disease का डेप्थ है उसके हिसाब से, जो आपका सफरिंग है उसके हिसाब से अच्छा constitution institutionally qualified homeopathy doctor को दिखाइए, जो प्योर Homeopathy कॉन्स्टिट्यूशनल treatment करके आपको इस बीमारी से निकल सके और आपका ज़िंदगी सुखमय गुजरे और आप बेड रिडेंसी से रिडेंसी से बच जाए और एक टाइम ऐसा आए जब आप इस बीमारी से पूरा मुक्त हो। अगर इस वीडियो को काम का लगे तो अपने रिलेटिव्स में, अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करना मत भूलिएगा। अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। नमस्कार दोस्तों।